कैड कैम टूटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे डिफॉर्म टूल क्या होता है पिछली बार हमने देखा था फ्री फॉर्म टूल डिफॉर्म टूल में किसी भी सर्फेस या प्लेन को हम डिफॉर्म कर सकते हैं किसी भी शेप में ढाल सकते हैं तो चलो देखते हैं insert में जाएए feature में जाएए और यहां freeform के नीचे deform tool है select कीजिए three types के deform tool होते हैं point curve to curve surface आज हम point देखेंगे point select करने के बाद deform point आपको एक point select करना होगा आपकी surface पे हम बीच में select करते हैं यह देखिए बीच में हमने point select किया तो यह arrow यहां आपको दिखाई दे रहा है उसके बाद यहां distance है deform distance और उसके नीचे जो है deform region इसमें आप radius define करेंगे radius छोटा बड़ा इसके बाद shape है पहले हम देखते हैं distance क्या है यह देखिए distance जैसी जैसी आप कम ज़्यादा करोगे यह आपका deform region है region आप जायज इतना बढ़ा सकते हो और इसके बाद यह shape है shape में आप sharp edge medium edge और full flat edge sharp edge select करते हैं okay यह देखिए हमने body deform कर दी देखिए inside भी body deform हो चुकी है एडिट करते हैं अब हम sharp edge की जग हम यह लेंगे और इसे area कम करेंगे हमने सब कुछ कम कर दिया यह देखिए अब यह कम है select करें तो यह देखिए अब हमने सिर्फ center में deform किया हमने change किया shape यह देखिए यह अंदर की तरफ से भी deform है यह बहुत useful and important tool है उमीद करते हैं आपको पसंद आया होगा भी लिए